हेलो बच्चों, तो welcome back to the lectures of definite integration. काफ़ी सारी चीज़ें हमने Definite Integration में कर ली हैं। हमने Definite Integration में एक इसका जनरल इंट्रोडक्शन देख लिया, इसका ज्योमेट्रिकल मीनिंग देख लिया, Definite Integration की कुछ प्रॉपर्टीज देख ली और बहुत सारे एग्जाम्पल्स देखे। प्रॉपर्टीज में हमने चार प्रॉपर्टीज कर ली हैं। तो आइए अब इसी कंटिन्यूएशन में हम अपनी पांचवी प्रॉपर्टी देखते हैं। तो फिफ्थ प्रॉपर्टी क्या है हमारे पास? प्रॉपर्टी ये कहता है कि अगर आपको मान लीजिए a to b f x d x निकालना हो, तो इस प्रॉपर्टी के हिसाब से ये आपका a to b f of a plus b minus x d x हो जाएगा। ठीक है, यानी ये दोनों वैल्यूज क्या होंगी, सेम होंगी। या फिर इसको ऐसे भी लिख सकते हो कि अगर मान लो आपका लोअर लिमिट जीरो हो और अपर लिमिट ए हो, यानी आपने ए को जीरो से रिप्लेस कर दिया और बी को ए से रिप्लेस कर दिया, है ना, एफ एक्स डी एक्स। तो इधर भी हम क्या करते हैं, ए को जीरो से रिप्लेस कर देते हैं और बी को ए से, तो ये बन जाएगा हमारा f of a minus x d x. ये बहुत ही स्पेशल प्रॉपर्टी है और इस प्रॉपर्टी से बहुत सारे क्वेश्चंस बहुत आसानी से हो जाते हैं हमारे। तो इसीलिए क्या करते हैं हम, इस प्रॉपर्टी को एक स्पेशल नाम देते हैं। इस प्रॉपर्टी का नाम है किंग्स रूल या फिर किंग्स प्रॉपर्टी। ठीक है, अब हम ये समझते हैं कि ये आया कैसे। प्रूफ करना बहुत जरूरी है ना, नहीं तो हम कैसे मान लें कि ये हमारी प्रॉपर्टी सही है। ठीक है, तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, देखिए हमने शुरुआत करी I is equal to a to b f of x d x से, है ना। तो हमने क्या किया कि x को एक नया, अ, सब्सटीट्यूट किया और वो है a plus b minus t। तो यहां से अगर हम dx देखें तो ये माइनस डी टी हो जाएगा, है ना। X is equal to a, यानी अगर x की लोअर लिमिट है तो उसके करस्पॉन्डिंग t की वैल्यू b हो जाती है, और अगर x is equal to b हुआ तो t की वैल्यू a हो जाती है। यानी हमारा जो नया इंटीग्रेशन बन गया वो I is equal to b to a f of a plus b minus t और माइनस डी टी हो गया। अब यहां पे हम सेकेंड प्रॉपर्टी यूज करते हैं और उस प्रॉपर्टी में हमने देखा था कि अगर हम अपने लिमिट्स, लोअर लिमिट और अपर लिमिट इंटरचेंज करें तो हमारा एक साइन, नेगेटिव साइन एक्स्ट्रा आ जाता है।
तो वो जो नेगेटिव साइन एक्स्ट्रा आएगा और ये नेगेटिव साइन, ये दोनों मिलके पॉजिटिव बन जाएंगे, यानी इसको हम लोग इस तरीके से भी लिख सकते हैं from a to b f of a plus b minus t d t, ठीक है। और हमने देखा था कि अगर हम t को x से रिप्लेस कर दें, फर्स्ट प्रॉपर्टी जो हमने देखी थी उसमें हमारे इंटीग्रेशन पे कोई खास फर्क पड़ता नहीं है, तो आप a plus b minus t लिखिए या a plus b minus x लिखिए, ठीक है। And hence this property is proved. तो ये तो हमने अपनी प्रॉपर्टी प्रूव कर ली, लेकिन काम हमारा यहाँ पे खत्म तो नहीं होता, क्योंकि सिर्फ प्रॉपर्टी जान लेने से काम थोड़ा ना खत्म होगा हमारा। अरे भाई, इस पे सवाल भी तो करने पड़ेंगे। तो आइए कुछ एग्जाम्पल्स करते हैं और इस प्रॉपर्टी का एप्लीकेशन किस तरीके से करते हैं वो सीखते हैं, ताकि एग्जामिनेशन में जब क्वेश्चंस आए तो हम उसको इफेक्टिवली सॉल्व कर पाए। तो देखिए, पहला एग्जाम्पल लेते हैं हम। एग्जाम्पल है, हमें निकालना है 0 से pi by two sine to the power n x d x upon sine to the power n x plus cos to the power n x, या sine x to the power n upon sine x to the power n plus cos x to the power n d x, ठीक है। तो इसको मैं बोल देता हूं आई, और यहां पे लगाता हूं मैं किंग्स रूल या किंग्स प्रॉपर्टी। तो ये बन जाएगा हमारे पास 0 से पाई बाई टू, ये बन जाएगा sine of pi by two minus x to the power n. Sine of pi by two minus x क्या होता है बच्चों, आपको बहुत अच्छी तरीके से पता है। तो ये बन जाएगा cos x to the power n upon, यहां again sine of pi by two minus x to the power n यानी cos x to the power n, and यहां पे हमारे पास बन जाएगा sine x to the power n. Benefit क्या हुआ हमारा यहां पे, अगर हम इन दोनों, इसको इक्वेशन 1 बोले और इसको इक्वेशन 2 बोले, तो दोनों को अगर ऐड करेंगे तो ये बन जाएगा टू आई और ये बन गया हमारा 0 से पाई बाई टू। ध्यान से देखिए दोनों का डिनोमिनेटर तो सेम है, तो इसको मैं लिखता हूं sine to the power n x या sine x to the power n plus cos x to the power n, और यहां पे भी बन जाएगा हमारा sine x to the power n plus cos x to the power n, है ना। ये तो बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट हो गया हमारे लिए, क्योंकि दोनों न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर सेम हो गए तो ये तो कैंसिल आउट हो गया, यानी ये तो बहुत ही सिंपल अप्रोच से, यानी ये बहुत ही सिंपल फॉर्म बन गया, that is integration 0 to pi by two one d x, है ना। और इसकी वैल्यू हो गई एक्स, लिमिट हो गया हमारा 0 टू पाई बाई टू।
और सिंप्लीफाई करेंगे तो ये वैल्यू कितनी आ गई, पाई बाई टू, तो आई की वैल्यू कितनी हो गई, pi by four. In fact इस क्वेश्चन से हम चाहें तो एक बड़ा अच्छा सा रिजल्ट बना सकते हैं। रिजल्ट क्या है? तो अगर आपके पास i is equal to a to b f x upon f x plus f of a plus b minus x d x दिया हुआ है, तो इसकी वैल्यू ना हम डायरेक्टली लिख सकते हैं half of b minus a. आया कैसे, सीखते हैं। वापस से इस इंटीग्रेशन पे लगाते हैं हम किंग्स रूल, तो ये बन जाएगा f of a plus b minus x upon f of a plus b minus x plus f of x d x, है ना। दोनों को ऐड कर लेते हैं तो ये बन गया टू आई और ये हो गया आपका ए टू बी। अच्छा, दोनों को ऐड करेंगे तो डिनोमिनेटर तो दोनों के सेम है, न्यूमरेटर ऐड होके ये पूरा टर्म कैंसिल होके वन बनता दिख रहा है क्या आपको? तो ये बन जाएगा वन डी एक्स, इसका इंटीग्रेशन हो गया एक्स, लिमिट है हमारा फ्रॉम ए टू बी, तो ये वैल्यू आपकी बन गई बी माइनस ए। ये किसकी वैल्यू आई, टू आई की, तो आई की वैल्यू कितनी हो गई, half of b minus a. तो कभी भी सवाल करते समय अगर आपको डायरेक्टली ये कोई फॉर्म दिख जाए जहां पे integration a to b f of x upon f of x plus f of a plus b minus x d x का फॉर्म दिखे, बिना सोचे समझे आंख मूंद करके आंसर आप लिख सकते हो half of b minus a. ठीक है, नेक्स्ट एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमें निकालना है i is equal to zero to pi by two sine square x d x. ठीक है, अब किंग्स प्रॉपर्टी अगर हम लगाएंगे तो i की वैल्यू हो जाएगी zero to pi by two sine square of pi by two minus x, sine square of pi by two minus x d x, है ना। और ये हमारा बन जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स, तो ये बन गया zero to pi by two cos square x d x. ये हो गया इक्वेशन वन, ये हो गया इक्वेशन टू, दोनों को ऐड कर देते हैं तो टू आई हमारा बन गया zero to pi by two. और देखिए कितना इंटरेस्टिंग यहां सिनेरियो बन गया कि sine square x plus cos square x बन गया। और ये बात हमें बहुत अच्छी तरीके से पता है कि sine square x plus cos square x क्या हो जाता है, वन। तो ये बन गया जीरो से pi by two one d x, यानी ये बन गया x, lower limit zero, upper limit pi by two. तो ये वैल्यू हमारी हो गई pi by two. Two I की वैल्यू पाई बाई टू है तो आई की वैल्यू कितनी हो गई, पाई बाई फोर। ठीक है, एक और एग्जाम्पल लेते हैं।
अगला एग्जाम्पल है, जैसे मान लीजिए हमें दिया हुआ है i is equal to zero to pi by two d x upon one plus root tan x. तो देखिए अभी तो इस फॉर्म में हमें कुछ खास दिख नहीं रहा, तो इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं और इसको हम कुछ ऐसे लिखते हैं, zero to pi by two tan x को हम रूट साइन एक्स, मतलब रूट टैन एक्स को हम root sine x upon root cos x लिख सकते हैं। तो सिंप्लीफाई किया तो ये बन गया root cos x upon root cos x plus root sine x, है ना, dx। अब ध्यान से देखिए, थोड़ी देर पहले ही हमने एक रिजल्ट एस्टैब्लिश किया है। अगर ये हमारा एफ एक्स हुआ तो ये लिखा हुआ है f x upon f x plus f of a minus x d x, f of a plus b minus x d x. यहां पे ए की वैल्यू जीरो है, बी की वैल्यू पाई बाई टू है, है ना। तो ये तो हमारा डायरेक्टली वो फॉर्म हो गया, तो हम सीधा सीधा आंसर क्या लिख सकते हैं, half of b minus a that is pi by two minus zero, यानी हमारा आंसर कितना हो जाएगा, पाई बाई फोर। ठीक है, कुछ और भी सवाल करते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं हम। जैसे मान लीजिए हमें दिया हुआ है integral pi by six to pi by three sine two x into L N tan x d x. ठीक है, चलिए इसको सॉल्व करने के लिए इसको मैं आई मान लेता हूं और यहां पे लगाता हूं किंग्स रूल। किंग्स रूल जब लगाएंगे तो ये बन जाएगा pi by six to pi by three f of a plus b. तो सबसे पहले देख लेते हैं ए प्लस बी कितना हो रहा है, pi by six plus pi by three कितना हो गया, पाई बाई टू। तो ये बन गया sine of twice of pi by two minus x, यानी ये बन जाएगा pi minus x, pi minus two x in fact, है ना। और यहां बन गया आपके पास l n tan of pi by two minus x, तो कॉट एक्स डी एक्स, है ना। ये फिर बन जाएगा आपके पास pi by six to pi by three sine of pi minus two x, तो साइन टू एक्स ही रह गया, और ये आपका बन गया l n cot x d x. ये हमारे पास इक्वेशन वन, ये हमारे पास इक्वेशन टू, दोनों को ऐड कर लेते हैं तो टू आई की वैल्यू हो जाएगी pi by six to pi by three. अब देखिए साइन टू एक्स तो कॉमन हो गया, है ना, और ये बन जाएगा l n tan x plus l n cot x d x. अब l n a plus l n b हमें पता है कि एल एन ए बी हो जाता है, तो यानी यहां से टू आई की वैल्यू हो गई pi by six to pi by three Sine two x into L N one. ओहो, ये तो बड़ा इंटरेस्टिंग हो गया। एल एन वन की वैल्यू होती है जीरो, तो ये वैल्यू आ गई जीरो, यानी आई की वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाएगी, जीरो। तो देखिए किंग्स प्रॉपर्टी जानने से कितना आसान हो रहा है हमारे लिए सवाल सॉल्व करना, है ना। चलिए अब थोड़ा डिफिकल्टी लेवल बढ़ाते हैं, ठीक है। आप कोशिश करिए कि वीडियो पॉज करके और फिर इस सवाल को एक बार खुद से ट्राई कीजिए और देखिए कि आपका आंसर आता है या नहीं आता है, ठीक है। तो चलिए सवाल ये है, हमें निकालना है i is equal to a by two to root three a by two d x upon x plus root over a square minus x square. अब इस सवाल को देख के डायरेक्टली हमें ये नहीं पता चलता कि इसमें हमें किंग्स रूल लगाने से कोई फायदा होगा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इसको सॉल्व करने के लिए एक छोटा सा सब्स्टिट्यूशन ले लेते हैं, क्योंकि हमने इंडेफिनिट इंटीग्रेशन में ये बात पढ़ी थी कि जहां भी हमारे पास root over a square minus x square हो तो हम x is equal to a sine theta assume कर लेते हैं या सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। तो यहां पे मानता हूं मैं let x is equal to a sine theta, ठीक है। तो यहां से हमारे पास dx बन जाएगा a cos theta d theta, ठीक है। लोअर लिमिट जब x की वैल्यू a by two होगी तो उसके करस्पॉन्डिंग आप देखिए साइन थीटा की वैल्यू हो जाएगी वन बाई टू, यानी यहां से हमारे पास थीटा की वैल्यू आ गई पाई बाई सिक्स। और जब x is equal to root three a by two आएगा तो यहां से हमारे पास साइन थीटा की value root three by two आ जाएगा, यानी यहां से हमारे पास थीटा की वैल्यू आ गई पाई बाई थ्री। तो हमारा इंटीग्रेशन जो नया बन जाएगा वो कुछ ऐसा बनेगा, pi by six to pi by three d x के बदले में हम लोग लिख रहे हैं a cos theta d theta, x के बदले में हो जाएगा आपके पास ए साइन थीटा, और root over a square minus x square आपके पास बन जाएगा a cos theta. A cancel out कर दे रहा हूं मैं, तो ये बन गया हमारे पास pi by six to pi by three cos theta d theta upon sine theta plus cos theta. अब देखिए अभी अभी थोड़ी देर पहले जो हमने रिजल्ट स्टैब्लिश किया है उसका डायरेक्ट एप्लीकेशन हम यहां पे कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि अगर ये हमारा एफ एक्स है तो ये f x plus f of a plus b minus x लिखा हुआ है, तो डायरेक्ट आंसर हम लिख सकते हैं क्या, half of b minus a, तो half of pi by three minus pi by six, final answer हमारा हो गया पाई बाई ट्वेल्व। ठीक है, तो कई बार क्या होता है कि डायरेक्टली अगर किंग्स नहीं लग रहा हो तो हमें क्या करना होता है, थोड़ा मॉडिफिकेशन अगर हम करके किंग्स लगा सकें तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है, चलिए थोड़ा डिफिकल्टी लेवल और बढ़ाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग लेते हैं, I is equal to integral of pi by four to three pi by four x sine x upon one plus sine x dx. ठीक है, चलिए अब इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, किंग्स प्रॉपर्टी लगाते हैं। तो एक बार a प्लस बी को देख लेते हैं कितना हो रहा है। तो यहां से इन दोनों को आप ऐड करिएगा, पाई बाई फोर और थ्री पाई बाई फोर, इन दोनों को अगर हम ऐड करते हैं तो हमारे पास फोर पाई बाई फोर यानी पाई बन जाएगा, है ना। तो हम प्रॉपर्टी जब लगाएंगे यहां पे तो ये बन जाएगा pi by four to three pi by four, x के बदले में हमारे पास हो गया pi minus x, a plus b minus x डालना है ना, और ये बन जाएगा sine of pi minus x upon one plus sine of pi minus x d x. अभी तक हमें कुछ खास बेनिफिट होता दिख नहीं रहा है। चलिए इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो ये बन गया हमारा pi by four to three pi by four pi minus x sine x, क्योंकि sine of pi minus x कितना हो जाता है साइन एक्स, और one plus sine x d x. अब अगर हम इसको इक्वेशन वन और इसको इक्वेशन टू बोलते हैं तो दोनों को ऐड करके देखते हैं। तो टू आई हमारे पास हो जाएगा, देखिए यहां पे एक एक्स साइन एक्स का टर्म है और सेकेंड इक्वेशन में हमारे पास माइनस एक्स साइन एक्स बनेगा, तो दोनों को ऐड करिएगा तो एक्स साइन एक्स आपका क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। यानी यहां से हमारे पास बन गया पाई बच जाएगा और ये बन गया pi by four to three pi by four, क्योंकि एक टर्म था pi sine x minus x sine x, तो minus x sine x first वाले इक्वेशन से कैंसिल आउट हो गया। तो यहां पे बन गया sine x upon one plus sine x d x. ठीक है, बेनिफिट क्या हुआ यहां पे किंग्स रूल लगाने का कि ये जो एक्स वाला टर्म था जो हमें डिस्टर्ब कर सकता था या कर रहा था वो हमारे सामने से हट गया है। ठीक है, अब हमारे पास सीधे sine x upon one plus sine x लिखा हुआ है, तो इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं। तो ये two I is equal to हो गया हमारे पास pi times Pi by four to three pi by four, ठीक है। इसको मैं लिखता हूं साइन एक्स प्लस वन और माइनस वन, तो इसको मैं लिख सकता हूं one minus one upon one plus sine x d x, ठीक है। अलग अलग कर लेते हैं, तो ये पाई टाइम्स इसका इंटीग्रेशन वन का तो बहुत सिंपल है, एक्स हो जाएगा, तो ये बन गया एक्स, लोअर लिमिट हमारा pi by four, upper limit three pi by four, है ना, और माइनस ये बन जाएगा d x upon one plus sine x. एक काम करते हैं, वन माइनस साइन एक्स से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये बन गया वन माइनस साइन एक्स, और डिनोमिनेटर में बन जाएगा one plus sine x into one minus sine x, यानी one minus sine square x, जिसको हम लोग लिख सकते हैं cos square x d x, ठीक है। अब हमारे पास हो गया पाई, ये three pi by four minus pi by four बन जाता है टू पाई बाई फोर, यानी पाई बाई टू माइनस, अगर हम यहां देखें तो ये बन जा रहा है हमारा sec square x minus sec x into tan x d x, ठीक है। अब इसको बहुत आसानी से हम इंटीग्रेट कर सकते हैं, तो ये बन गया pi times pi by two minus, और लिमिट है यहाँ पे हमारा pi by four to three pi by four, ठीक है। लिमिट हम यहाँ लिख लेते हैं। तो सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन हो गया हमारा tan x, और सेक एक्स tan x का इंटीग्रेशन हो गया हमारा सेक एक्स। लिमिट हमें क्या डालनी है, pi by four to three pi by four, ठीक है। चलिए अब यहां से हम देखें तो ये बन गया हमारा pi square by two minus pi times. अब देखिए थ्री पाई बाई फोर आप पुट करिएगा तो tan of three pi by four यानी pi minus pi by four, तो tan of three pi by four minus one हो जाता है, है ना, तो ये हो गया minus one. Sec of three pi by four आपके पास माइनस रूट टू हो जाता है, तो ये प्लस रूट टू हो जाएगा, minus of tan of pi by four आपका वन हो गया, और sec of pi by four आपके पास रूट टू हो जाएगा, तो ये प्लस रूट टू हो गया, है ना। अब हमें बस यहाँ सिंप्लीफाई करना है, तो ये minus one minus one add हो जाएगा और ये root two root two add हो जाएगा, तो यहाँ से हमारे पास वैल्यू आ गई pi square by two minus pi times two root two minus two. ये किसकी वैल्यू है, टू आई की वैल्यू है। हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, आई की वैल्यू, तो टू से डिवाइड कर देते हैं, तो ये बन जाएगा pi square by four minus, यहां से टू कैंसिल हो गया तो pi times of root two minus one. तो ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का, ठीक है।